गुड मॉर्निंग कमांडो, क्या हाल चाल है? आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज हम लोग फिर मिल रहे हैं नए टॉपिक के साथ। हम लोग अभी तक डिफरेंशिएशन पढ़ रहे हैं। डिफरेंशिएशन में हम लोगों ने फर्स्ट प्रिंसिपल से फार्मूला का derivation कैसे करता है सो देखा है। उसके बाद हम लोगों ने उसी के आधार पर कुछ स्टैंडर्ड जो फार्मूला है, जो एडिशनल फार्मूला चार्ट करके लिखाए थे, उसके derivation को हम लोगों ने देखा था। जैसे y is equal to x to the power n है तो उसका हम लोग डीसी कैसे निकालते हैं। जैसे हम लोगों ने पढ़ा था x का डीसी वन होता है, कैसे होता है वो हम बता दिए थे। उसको फर्स्ट प्रिंसिपल से भी आप निकाल सकते हैं, उसको आप फार्मूला से भी निकाल सकते हैं। X का डीसी हम लोगों ने वन पढ़ा था। फिर हम लोग क्या किए थे, वन बाई एक्स का डीसी निकाले थे। कितना होता है वन बाई एक्स का डीसी? वन बाई एक्स का डीसी होता है minus one by x square. Root x का डीसी हम लोगों ने पढ़ा है, कितना होता है रूट एक्स का डीसी? रूट एक्स का डीसी होता है one upon two root x. Constant का डीसी जीरो होता है। तो ये बेसिक कुछ फंडामेंटल्स था। इसके बाद जब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो एक्चुअल में है क्या कि कैलकुलस का एक छोटा सा पोर्शन आपको एलेवेंथ में दिया हुआ है और उसका ब्रॉड सेक्शन जो है आपको ट्वेल्व में दिया हुआ है। ट्वेल्व में समझिए एक वॉल्यूम आप लोग को कैलकुलस ही पढ़ना है। तो वहीं अगर एलेवेंथ में हम देखेंगे तो एलेवेंथ के सेकेंड वॉल्यूम में जो है पार्ट टू, उसमें एक छोटा सा सेक्शन आपको दिया हुआ है जिसमें लिमिट, थोड़ा सा Continuity यानी जिसको एग्जिस्टेंस ऑफ लिमिट बोलते हैं, और थोड़ा सा डिफरेंशिएशन दिया हुआ है। यानी पाँच परसेंट दस परसेंट समझिए जो कैलकुलस का भाग है वो आपको एलेवेंथ में छोड़ रखा है। इसीलिए ट्वेल्व के कैलकुलस पार्ट पर आपको पकड़ बनाने के लिए थोड़ा सा एलेवेंथ की तरफ हमें मूव करना पड़ेगा। तो मेरा ये कहना आप लोगों से कि एक दो जो लेक्चर है जो आपको बेसिक्स बता रहे हैं डिफरेंशिएशन का, ये एलेवेंथ के बुक से आप लोग पूरा कर लें और जब वो कंप्लीट हो जाएगा तो उसके बाद हम लोग तब ट्वेल्व के तरफ चलेंगे। तो K C Sinha का जो हो या एनसीईआरटी हो या आर डी शर्मा या आर एस अग्रवाल, जो भी बुक आप फॉलो करते हैं, पहले एलेवेंथ का जो है कंप्लीट कर लीजिए कैलकुलस पोर्शन, फिर हम लोग ट्वेल्व के तरफ चलते हैं। अगर एफ एक्स दिया हुआ हो और आपको एफ डैश निकालना हो तो आपको बताए थे एफ डैश कब निकलता है, जबकि L S D R S D equal होता है। इसीलिए यहाँ पे आपको एफ डैश टू अगर मांग रहा है तो आपको करना क्या है, point x is equal to two पर हमें पहले एल एच डी निकालना है, फिर आर एच डी निकालना है। तो जब एल एच डी निकालेंगे at x is equal to two पर, जब एल एच डी निकालेंगे तो ये आपको हो जाएगा limit h tends to zero f two minus h minus f two upon minus h. ये नहीं बताए थे फॉर्मूला।
तो limit h tends to zero, ये टू माइनस एच यहाँ पे आएगा तो ये आपको टू माइनस एच का होल स्क्वायर होगा, ये टू भी यहीं पे जाएगा तो ये टू का स्क्वायर होगा और नीचे में तो माइनस एच है ही। तो limit h tends to zero, इसको ए माइनस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ लेना है, a square minus two a b plus b square, two का स्क्वायर फोर होगा और नीचे में माइनस एच है ही, तो ये माइनस फोर और ये प्लस फोर कैंसिल हो जाएगा। बाकी से क्या करते हैं, अगर माइनस एच कॉमन लेंगे तो यहाँ फोर माइनस एच बचेगा और नीचे तो माइनस एच है ही, तो ये माइनस एच और ये माइनस एच अगर कैंसिल हो जाए तो बाकी क्या बच रहा है, फोर माइनस एच। और इसमें अगर एच का वैल्यू जीरो डाल दें तो जीरो डालने से इसका वैल्यू हो जाएगा फोर, फोर माइनस जीरो फोर ही ना होगा, यानी एल एच डी का वैल्यू हो गया फोर। इसी प्रकार से हमें आर एच डी निकालना है, तो वो होगा limit h tends to zero f two plus h minus f two by plus h. Formula क्या बताए थे, f a plus h minus f a by plus h. A का काम यहाँ टू कर रहा है। अब अगर इसको सॉल्व करते हैं तो ये टू प्लस एच कहाँ जाएगा, उसी में एक्स के जगह पे जाएगा, तो ये टू प्लस एच का होल स्क्वायर होगा, एफ टू तो ये टू भी वहीं एक्स के जगह पर जाएगा, तो ये आपको टू स्क्वायर होगा और नीचे में तो एच है ही। अगर इसको ऊपर में सॉल्व करें तो ये ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर तोड़ेंगे, a square plus two a b plus b square होगा, बगल में टू का स्क्वायर फोर है और नीचे में तो एच है ही, तो ये minus four plus four cancel हो जाएगा। तो ऊपर से अगर आप एच कॉमन लेते हैं तो ये फोर प्लस एच आपको यहाँ बच रहा है और नीचे में तो एच है ही, तो ये एच एच अगर कैंसिल हो जाए तो एच का वैल्यू ज़ीरो अगर डालेंगे इसमें तो ज़ीरो डालेंगे तो फोर प्लस ज़ीरो हो जाएगा, तो फोर प्लस ज़ीरो फोर हो गया। तो क्या देख पा रहे हैं कि एल एच डी और आर एच डी दोनों इक्वल है, L H D R H D दोनों इक्वल है और दोनों का वैल्यू कितना है, फोर है। एल एच डी का वैल्यू भी फोर और आर एच डी का वैल्यू भी फोर। तो अगर L H D R H D equal है और जो वो वैल्यू दे रहा है तो वही वैल्यू आपके एफ डैश ए का वैल्यू हो जाता है। तो लिखेंगे हेंस एफ डैश टू जो है ये फोर हो जाएगा। आपको क्या पूछ रहा था, फाइंड एफ डैश टू, तो एफ डैश टू का मतलब हो गया कि एफ डैश टू का वैल्यू कितना, तो एफ डैश टू का वैल्यू हो जाएगा फोर। उसी में अगला अगर देखें ये क्वेश्चन नंबर तीन है और आपको दिया हुआ है कि अगर f x x square plus two x plus seven है तो आपको बोल रहा है कि एफ डैश थ्री क्या है। आपको सारा काम तीन पे करना है, पहले एल एच डी निकालना है फिर आर एच डी निकालना है। तो लिखेंगे at x is equal to three, LHD जब निकालेंगे तो फॉर्मूला क्या होगा, limit h tends to zero f three minus h minus f three upon minus h. तो limit h tends to zero, ये थ्री माइनस एच कहाँ जाएगा, इस x के जगह पर जाएगा। यहाँ दो दो जगह x है तो सब जगह आपको थ्री माइनस एच पुट करना है। तो ये थ्री माइनस एच का होल स्क्वायर होगा, two into three minus h plus seven होगा। ये हो गया एफ थ्री माइनस एच का वैल्यू माइनस एफ थ्री, तो ये थ्री भी इसी में x के जगह पर जाएगा। तो लिखेंगे माइनस एफ थ्री, तो थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री जाएगा यहाँ पे तो होगा सिक्स और लास्ट में सेवन तो है ही, और सबसे नीचे में तो ये माइनस एच आपको रहेगा ही। ऊपर में इसकी इसे अगर फॉर्मूला पर आप ब्रेक करते हैं तो ए माइनस बी का whole square, a square minus two a b plus b square plus six minus two h plus seven. यहां ब्रैकेट अगर खोल दें तो minus nine minus six minus seven होगा और नीचे में तो माइनस एच है ही। ये minus nine plus nine cancel होगा, ये minus six plus six cancel होगा, ये minus seven plus seven cancel होगा। तो ऊपर अगर देखें minus six h minus two h तो माइनस एट एच, बगल में आपको एच स्क्वायर है और नीचे में माइनस एच। अगर ऊपर से माइनस एच कॉमन लेते हैं तो यहाँ पर एट बचेगा और यहाँ माइनस एच हो जाएगा, नीचे तो माइनस एच है ही। माइनस एच को मल्टीप्लाई करेंगे minus eight h, minus h को मल्टीप्लाई करेंगे minus minus plus h square हो जाएगा। तो ये माइनस एच और ये माइनस एच कैंसिल हो जाएगा। अगर एच का वैल्यू जीरो इसमें डाल दें तो एट माइनस जीरो एट होगा, यानी एल एच डी का वैल्यू आपको हो गया एट। इसी प्रकार से जब आर एच डी निकालेंगे तो आर एच डी का फॉर्मूला कितना होगा, limit h tends to zero f three plus h minus f three by plus h. Formula क्या पढ़े थे, f a plus h minus f a by plus h. तो ये जो टर्म है limit h tends to zero, ये एफ थ्री प्लस एच, ये थ्री प्लस एच इसी में एक्स के जगह पर जाएगा, तो ये आपको कितना हो जाएगा, थ्री प्लस एच का whole square two into three plus h plus seven minus f three, तो ये थ्री भी उसी में एक्स के जगह पर जाएगा, थ्री स्क्वायर हो गया नाइन, सिक्स प्लस सेवन हो जाएगा और नीचे में तो आपको ये एच है ही। अगर यहाँ भी ऊपर में ब्रैकेट को ओपन किया जाए ए प्लस बी के होल स्क्वायर पर, तो a square plus two a b plus b square Plus six plus two h plus seven minus nine minus six minus seven, और नीचे में तो एच है ही ये वाला, तो ये plus nine minus nine cancel, plus six minus six cancel, plus seven minus seven cancel. तो ऊपर का टर्म अगर देखें तो ये six h two h eight h होगा, बगल में एच स्क्वायर है और नीचे में तो एच है ही। तो ऊपर से जब एच आप कॉमन लेंगे तो यहाँ एट प्लस एच बचेगा, नीचे तो एच है ही। तो ये जब कैंसिल होगा तो आपको एट प्लस एच यहाँ बच जाएगा। जब एच का वैल्यू ज़ीरो इसमें डालेंगे तो एट प्लस ज़ीरो हो जाएगा एट। तो आप क्या देख रहे हैं, एल एच डी का वैल्यू भी एट, आर एच डी का वैल्यू भी एट। तो लिखेंगे since L H D is equal to R H D is equal to eight, hence F dash three is equal to eight हो जाएगा। एफ डैश थ्री का वैल्यू कितना होगा, एफ डैश थ्री का वैल्यू हो जाएगा एट। क्वेश्चन नंबर एट को अगर देखें तो ये आपको दिया हुआ है कि find the derivative of 99x at x is equal to hundred. Hundred पर हमें क्या करना है, 99x का हमें डेरिवेटिव चाहिए। तो एक्चुअल हम लोग क्या पढ़े हैं अभी, जो निकाले हैं पीछे आपको, वो निकाले हैं कि L H D is equal to R H D ये एफ डैश ए के बराबर होता है, ऐसा हम लोगों ने पढ़ा है। इसका मतलब एफ डैश ए निकालने के लिए या तो एल एच डी का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं या फिर आर एच डी का फॉर्मूला यूज कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, ज़्यादातर आर एच डी का ही फॉर्मूला लगा करके इसका वैल्यू निकाल लेते हैं, यानी दोनों निकालने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन वो बेसिक तरीका है कि L H D R H D निकालिए, उसको देखिए कि वो बराबर है कि नहीं, और अगर वो बराबर है तभी निकलेगा। लेकिन नॉर्मली जो होता है उसका डीसी निकलता ही है। तो इसको निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, आर एच डी के फॉर्मूला का यूज कर लेंगे, यानी कि F dash A is equal to limit h tends to zero F A plus h minus F A upon plus h. इस फॉर्मूला का यूज करके हम लोग डायरेक्ट वैल्यू निकाल सकते हैं। जैसे कि यहीं पर मान लीजिए आपको फंक्शन कितना दिया हुआ है, ऊपर में यहाँ फंक्शन दिया हुआ है नाइन्टी नाइन एक्स और पॉइंट क्या दिया हुआ है, पॉइंट दिया हुआ हंड्रेड। इसका मतलब हुआ कि आपको एफ डैश हंड्रेड पूछ रहा है, at x is equal to hundred, hundred पर आपको डीसी चाहिए। तो फॉर्मूला क्या लिखेंगे, limit h tends to zero F hundred plus h minus F hundred upon plus h. A की जगह पर क्या किए हैं, हंड्रेड डाल दिए हैं। अब अगर इसे सॉल्व करेंगे तो ये हंड्रेड प्लस एच कहाँ जाएगा, तो इसमें एक्स के जगह पर जाएगा। Ninety nine into hundred plus h ये 100 कहाँ जाएगा, तो ये भी यहीं पर जाएगा, 99 इंटू हंड्रेड, और नीचे में तो आपको h है ही। अगर इसके ब्रैकेट को ओपन किया जाए तो ये आपको हो जाएगा limit h tends to zero ninety nine into hundred plus ninety nine h minus ninety nine into hundred, और नीचे में तो h है ही। इसको मल्टीप्लाई कर दिए दोनों से, तो ये 99 nine into one hundred minus में और ये प्लस में कैंसिल होगा। बाकी जो टर्म आप देख रहे हैं 99 एच है और नीचे भी एच है, तो एच एच अगर कैंसिल होगा तो यहाँ कितना बचेगा, 99 बचेगा, और 99 हो गया कांस्टेंट, और कांस्टेंट पर लिमिट का इफेक्ट पड़ता है, कांस्टेंट पर लिमिट का इफेक्ट नहीं पड़ता है, इसीलिए इसका लिमिट हो जाएगा 99। तो आपको जो पूछ रहा था एफ डैश हंड्रेड क्या होगा, तो एफ डैश हंड्रेड जो है वो 99 हो जाएगा। एक क्वेश्चन नंबर 12 अगर देखें इसका, तो आपको क्या पूछ रहा है, find the derivative of sine x at x is equal to zero, यानी कि यहां पे फंक्शन कितना है, यहां पे एफ एक्स आपका है साइन एक्स, और पॉइंट क्या है, तो पॉइंट है जीरो, यानी कि at x is equal to zero, यानी कि ए का वैल्यू हो गया जीरो। अब क्या करते हैं, जब हमें डेरिवेटिव चाहिए जीरो पर तो लिखेंगे कि हमें एफ डैश जीरो चाहिए, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, limit h tends to zero f a plus h minus f a upon plus h, direct लगा देंगे। एफ ए प्लस एच तो zero plus h minus f a तो minus f zero by plus h, ये आर एच डी का लगा दिए फॉर्मूला। वैसे एल एच डी भी आप अलग से निकाल सकते हैं, लेकिन हम लोग डायरेक्ट ये काम कर सकते हैं। अब इसको कैसे सॉल्व करते हैं, सो देखिए limit h tends to zero, ये जीरो प्लस एच कहाँ जाएगा, जीरो प्लस एच मतलब हो गया प्लस एच, तो ये प्लस एच यहाँ पे एक्स के जगह पर जाएगा, यानी ये होगा sine h minus f zero, तो ये जीरो जाएगा यहाँ पे साइन जीरो, और नीचे में तो एच है ही, तो साइन जीरो का वैल्यू जीरो होता है, इसीलिए वो बाद का जो टर्म है वो हट जाएगा, तो यहाँ साइन एच बाय एच बचेगा, ये तो टर्म हट न गया, और इसमें लग जाएगा Limits का rule, sine theta upon theta, theta tends to zero कितना होता है, वन होता है, इसीलिए इस पूरे का लिमिटिंग वैल्यू हो जाएगा वन, यानी कि एफ डैश जीरो का वैल्यू कितना होगा, तो एफ डैश जीरो का वैल्यू हो जाएगा वन।
अगला क्वेश्चन अगर देखें, ये क्वेश्चन नंबर है 14। आपको एक फंक्शन दिया हुआ है f x is equal to x cube minus two x plus one, और आपको शो करने के लिए दिया हुआ है f dash two is equal to ten into f dash one, यानी कि हमें एफ डैश टू का काम पहले कर लेना है, एफ डैश वन का काम कर लेना है, और फिर L H S R H S में डाल करके उसको दिखला देना है कि वो इक्वल है। तो करते क्या हैं, आपको सबसे पहले टू पर काम करते हैं, यानी कि at x is equal to two function आपका ये है, तो एफ डैश टू कैसे निकालेंगे, तो limit h tends to zero f two plus h minus f two upon plus h, f a plus h minus f a by h. A का काम कौन कर रहा है, टू कर रहा है। सबका वैल्यू कहाँ डालेंगे, सबका वैल्यू डालेंगे फंक्शन में, तो टू प्लस एच जाएगा यहाँ एक्स के जगह पर, तो टू प्लस एच का cube minus two into two plus h plus one, ये हो गया एफ टू प्लस एच का वैल्यू, माइनस एफ टू, तो ये टू भी जाएगा इसी में, तो टू क्यूब एट होगा, यहाँ डालेंगे टू क्यूब तो एट होगा, यहाँ डालेंगे टू तो माइनस फोर होगा, और बगल में तो प्लस वन है ही, और नीचे में आपका प्लस एच है। तो ऊपर में क्या करते हैं, यहाँ फॉर्मूला लगा रहे हैं ए प्लस बी के होल क्यूब पर, ए क्यूब तो एट होगा, प्लस बी क्यूब तो एच क्यूब होगा, थ्री ए स्क्वायर बी तो ए स्क्वायर टू का स्क्वायर फोर होगा, plus three a b square तो टू इंटू एच स्क्वायर हो जाएगा। तो ये हो गया आपका फॉर्मूला ए प्लस बी का होल क्यूब। टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus four minus two h, बगल में यहां प्लस वन है ही, minus eight plus four minus one, यहां भी ब्रैकेट को ओपन कर दिए और सबके नीचे में आपको ये एच है ही। तो गौर से अगर देखें तो ये plus h plus eight minus eight cancel होगा, उसके बाद ये आपको minus four plus four cancel होगा, ये प्लस वन और ये माइनस वन कैंसिल हो गया। तो क्या सब बच रहा ऊपर में, सो देखिए एच क्यूब बचा, यहां पे आपको कितना हो गया ट्वेल्व एच है ये, बगल में यहां पर सिक्स एच स्क्वायर है ये, यहां पे आपको माइनस टू एच है बगल में, और नीचे में आपको क्या है, तो नीचे में एच।
तो ये ट्वेल्व एच में से ये कैंसिल, मतलब ये घट सकता है, ये टेन एच हो जाएगा। तो एक बार अगर और लिख लें तो limit h tends to zero h cube plus ten h plus six h square, और नीचे में तो एच है ही। ऊपर से अगर एच आप कॉमन लेते हैं तो ये कितना हो जाएगा, limit h tends to zero, h अगर कॉमन लें तो यहां होगा एच स्क्वायर, यहां बचेगा टेन और यहां बचेगा सिक्स एच, और नीचे में तो एच है ही, तो इससे ये कैंसिल हो जाएगा। तो एच का वैल्यू अगर जीरो डालें तो ये टर्म और ये टर्म कैंसिल हो जाएगा, zero plus ten plus zero तो कितना हुआ, टेन हुआ। इसका मतलब हो गया एफ डैश टू निकल गया, यानी टू पर सारा काम कर लिए। अब सेम यही काम हमें करना है आपको वन पे, क्योंकि एफ डैश वन भी तो हमें चाहिए। तो फिर लिखते हैं again at x is equal to one, हमें वन पर भी एफ डैश वन चाहिए। तो एफ डैश वन का फॉर्मूला क्या लगाएंगे, limit f limit h tends to zero f one minus h minus f one by, या प्लस करके ही लीजिए, one plus h minus f one by plus h, R H D करके लगा रहे हैं ना फॉर्मूला, वैसे माइनस भी करके लगाएंगे तो नीचे माइनस एच आपको डाल देना, एल एच डी का फॉर्मूला। तो limit h tends to zero f a plus h minus f a by plus h, तो limit h tends to zero one plus h जाएगा उसी में एक्स के जगह पर, तो वन प्लस एच का cube minus two into one plus h और प्लस वन है, ये हो गया आपको एफ वन प्लस एच का वैल्यू। वन प्लस एच का वैल्यू यहीं पर डालें एक्स के जगह पर, माइनस एफ वन, तो ये वन भी जाएगा वहीं एक्स के जगह पर, तो वन क्यूब वन होगा, बगल में माइनस टू और फिर वन है आपको, और नीचे में तो प्लस एच रहेगा ही। यहां भी लगाना है ए प्लस बी का होल क्यूब, तो फॉर्मूला अगर लगाएंगे ए क्यूब तो one cube one plus b cube तो h cube, a cube plus b cube plus three a square, one square one b और plus three a b square, ये हो गया इसका ए प्लस बी का whole cube, minus two minus two h और लास्ट में प्लस वन है ही। ये one plus one two minus two ये दोनों मिलकर के इसको कैंसिल कर देगा, इसलिए ये टर्म ही हट गया, आपको नीचे में बच गया ये एच।
तो ऊपर अगर देखें तो ये वन और ये वन, टू मिल करके इस माइनस टू को कैंसिल कर देगा। तो limit h tends to zero, यहाँ एच क्यूब है, यहाँ थ्री एच है, यहाँ माइनस टू एच है, तो three h minus two h, तो एच बचेगा, और बगल में यहाँ पर थ्री एच स्क्वायर है और नीचे में तो एच है ही, ये वाला एच। तो ऊपर से जब एच आप कॉमन लेंगे तो limit h tends to zero, h अगर कॉमन लेते हैं तो h square plus one plus three h होगा, नीचे में तो एच है ही, तो ये एच और ये एच अगर कैंसिल हो जाए तो एच का वैल्यू अगर ज़ीरो डालेंगे तो आपको बीच का टर्म ये वन बच जाएगा, यानी एफ डैश वन का वैल्यू कितना, एफ डैश वन का वैल्यू भी आ गया वन। अब दोनों ही वैल्यू को आप L H S R H S में डाल दीजिए तो आपका वैल्यू प्रूफ हो जाएगा। आप ऐसे भी अगर देख लें एफ डैश टू का वैल्यू कितना आया है, एफ डैश टू का वैल्यू आप सॉल्व किया आया है टेन, तो आपको एल एच एस का वैल्यू हो गया टेन, आर एच एस में है ten into f dash one, तो एफ डैश वन का वैल्यू कितना वन, तो अगर टेन को वन से मल्टीप्लाई करेंगे कितना टेन होगा, तो L H S R H S आपको बराबर हो गया है। एक दो स्टेप आप इसको और आगे लिख सकते हैं।